दोस्तों इस वर बड़ा ही द्यालू है इस बात को हम एक कहानी के माध्धाम से समझते हैं एक राया था उसके पाल बिसाल फलों का बगीचा था जिसमें कई तरह के फल लगे हुए थे उस बगीचे की सारी देखरेक एक किसान अपने परिवार किसान करता था और वो किसान हर बगीचे की ताजे फल लेके राजा के राज महल में जाता था एक दिन किसान ने पिणों पर दिखा कि नर्यल अनार अम्बूर और अंगूर आदी पकर तयार हो गए हैं और वो फिर किसान सुचने लगा कि आज कौन सफर राजा को अर्पिट करूं उसे लगा कि आज राज किसान ने रोज की तरह मीठे और असीले अंगूरों की टुकरी राजा के सामने रख दी ओर थोड़ी दूरी पर बैठ गया अब राया उसी खैयालों में टूकरी में से अंगूर उठाता एक खाता और एक खिच़र किसान के माळखा निसाना साथ कर ठैक दिता राजा का अं और बार बार अंगूर मार रहा हूँ यह लग भी रहे हैं। Keep तुम बार बार यही कह रहा हो कि इस्वा बड़ा ही दयालू है किसान ने बड़ी ही नमता से जवाब दिया राया जी बकान में आज नरियर अनार अमरूर और अंगूर आदी फल तयार थे पर मुझे भान हुआ कि क्यों ना मैं आज आपके लिए अंगूर ले चलू अब लान इसक्षा मिलती है कि इसवार हमारे बड़ी से बड़ी मुस्विटों को हल्गा करके निकाल लीते हैं और हमने उसका एसास भी नहीं होता है कुछ लोग उन हल्की मुस्विटों को बढ़ा रूप ले लिए और भगवान को उपर ब्लेम करते हैं कि यह में साथ क्यों हुआ कि में साथ नहीं होना चाहिए था उल्टा इश्वार का सुक्यादा नहीं करते हैं और उन पर ब्लेम करते हैं यह बहुत गरत बात है अगर यह कंटेर आपको यूश्फुल लगा हो और लगा कुछ सिर्क्रों को मिला हो तो इस बत हमारे चैनल को लाइक कर देना को कि इसी तर अगल झाल झाल झाल